और बड़ी विशेष बात है कि जब छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में हम जब सोचते हैं तो वास्तव में एक पचास वर्ष की आयु और जीवन भर संघर्ष के अलावा और कुछ नहीं दिखाई देता है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने शौर्य और साहस का उपयोग अपने जीवन भर हिंदू समाज की रक्षा और देश हित के लिए ही किया है, यही उनका इतिहास बताता है। किसी भी नेतृत्व की सफलता के कुछ चरण होते हैं तो चरण में पहली बात आती है कि उसका आरंभिक, प्रारंभिक जीवन कैसा रहा। जो नेतृत्व करने वाला व्यक्ति है, परिस्थितियों का आकलन करने की उसकी क्षमता कैसी है, उसके आस्था के, श्रद्धा के विषय क्या है, और इस सब करने के लिए साहस के साथ एक पुरुषार्थ की आवश्यकता रहती है, एक निर्भय व्यक्तिमत्व की आवश्यकता रहती है। ऐसा ही व्यक्तित्व अपने जीवन में एक सफल नेतृत्व देने में सिद्ध होता है। और इसलिए जब हम आरंभ का जीवन देखते हैं तो एक बिल्कुल कुमार अवस्था में, युवावस्था में प्रवेश कर ही रहे थे, तो अपने साथियों के साथ रोहिड़ेश्वर के उस शिव मंदिर में एक संकल्प लेते हैं और एक संकल्प के रूप में शिवपिंडी पर अपने अंगुली से रक्त का अभिषेक करते हैं। और संकल्प क्या था? तो मैं इस भूमि को स्वराज्य प्राप्त करा के रहूंगा। स्वराज्य प्राप्ति का संकल्प है और इसलिए यह एक प्रारंभ उनके जीवन का, पर इतना ही नहीं था, अपने आसपास के सामान्य लोगों को समझाना है स्वराज्य क्या है, उनके मन में उसके प्रति एक भाव जागरण करना है और अगर संघर्ष करना है तो अपने कंधे से कंधा लगाकर खड़े होने वाले साथियों को भी तैयार करना है। ऐसे सभी के अंतःकरण में एक विश्वास निर्माण करना है विजय के प्रति। यह सारा कालखंड प्रारंभ का इसी प्रकार का रहा। इसलिए हम देखते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज के साथ कौन खड़े रहे, तो सामान्य उस सह्याद्री के पहाड़ियों में रहने वाला, जिसको मावला कहा जाता है, सामान्य मावला एक खड़ा हुआ। उतना ही नहीं, फिर कान्होजी जैसे जेधेसर के व्यक्ति तो खड़े हुए, बाजी पासलकर जैसे व्यक्ति खड़े हुए, तानाजी कंधे से कंधा लगाकर खड़े होने वाले तानाजी मालुसरे हमने देखे।
राजा की और स्वराज्य की रक्षा के लिए सब प्रकार का पुरुषार्थ करने वाले बाजी प्रभु देशपांडे हम लोगों ने सुने हैं। हम प्रतापराव गुजर का कभी नाम सुनते हैं कि राजा के महाराज के एक शब्द पर फिर एक बार वो लड़ाई के मैदान में कूद पड़े और अपने बलिदान हो गए। इस प्रकार के साथियों को प्रारंभ में ही कौन मेरे साथ खड़े रहेंगे, इस प्रकार का प्रयास उस युवावस्था में उन्होंने प्रारंभ किया है। इतना ही नहीं है। तो ऐसे इस कार्य के लिए संत महंतों के आशीर्वाद चाहिए और इसलिए उनका भी आशीर्वाद प्राप्त करते गए। हम जानते हैं कि उनके जीवन में संत समर्थ रामदास जी का स्थान है, उनके जीवन में संत तुकाराम जी का एक स्थान है। ऐसे महापुरुषों के आशीर्वाद प्राप्त करना और अपने लक्ष्य के प्रति एक भाव मन में लेकर अपने साथियों को तैयार करना, यह उनके जीवन का प्रारंभिक कालखंड हम देखते हैं। दूसरी बात मैंने कही कि किसी भी नेतृत्व करने वाले व्यक्ति को परिस्थिति का आकलन करने की भी क्षमता चाहिए। उत्तर में मुगलों की शक्ति थी और दक्षिण में मुसलमानों की शक्ति थी, जो आदिल शाही, निजाम शाही इस नाम से जानी जाती है। शिवाजी महाराज को इन दोनों शक्तियों के साथ संघर्ष करना करना पड़ा। जीवन भर इनके साथ संघर्ष होता रहा। इस प्रकार के परिस्थिति का आकलन बड़े आश्चर्य की बात है कि उस समय ब्रिटिशों का आगमन थोड़ा शुरू ही हुआ था। तो ब्रिटिश सेना के एक सचिव थे, उनका नाम है फिलिप। वो अपने अनुभव के आधार पर आकलन लिखते हुए लिखते हैं कि अगर छत्रपति शिवाजी महाराज और अगर पाँच छह साल जीवित रहते तो अंग्रेज़ों का राज्य यहाँ होना मुश्किल था। इस प्रकार का परिस्थिति का आकलन करते हुए, निर्णय करते हुए अपनी रणनीति को तैयार करने वाला इस प्रकार का एक व्यक्तिमत्व शिवाजी के रूप में हम सबके सामने। जब किसी विशेष लक्ष्य के लिए चलना है तो अंतःकरण में एक आस्था चाहिए। तो पहले जो प्रारंभिक जीवन में उनकी आस्था अपने माँ के प्रति रही है। जिजामाई ने उन्होंने स्वप्न दिया है, स्वप्न को साकार करने के लिए एक आशीर्वाद दिया है।
एक जीवन की शुद्धता के लिए एक संस्कार दिए हैं। और इसलिए हम देखते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन के माताजी के, जिजाबाई के जीवन के अंत तक उनके प्रति एक भिन्न प्रकार की आस्था, श्रद्धा उनके बारे में रही। और दूसरे उनके, जैसा मैंने कहा कि दादोजी कोंडदेव उनके शस्त्र अस्त्र विद्या के गुरु थे, उनके प्रति भी कि उनके मन में बहुत ही श्रद्धा और विश्वास उनके मन में था। लेकिन इतना ही नहीं है, तो ये विश्वास अपने साथियों में भी संक्रमित करना है। जब तक एक आस्था निर्माण नहीं होती तब तक व्यक्ति श्रेष्ठ प्रकार के पुरुषार्थ करने के लिए तैयार नहीं हो सकता है। पुरुषार्थ मतलब शस्त्र नहीं है, पुरुषार्थ मतलब एक अंतःकरण की एक शक्ति है। उस शक्ति के बल पर इस प्रकार के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए उन्होंने अपने सब प्रकार के आसपास के लोगों के अंदर इस स्वराज्य के प्रति एक आस्था निर्माण की है। और जब आस्था अधिक गहन हो जाती है तो उसका परिवर्तन विश्वास में होता है और इसलिए महाराज के प्रति विश्वास होता है। वो कहा करते थे कि भवानी माता का मुझे आशीर्वाद प्राप्त है। देखिए कितनी श्रद्धा उनके अंतःकरण में रही होगी। भवानी माता मेरे समक्ष, मेरे आशीर्वाद के रूप में मेरे साथ है, सब प्रकार के सज्जनों का आशीर्वाद मेरे साथ है। और इसलिए इस प्रकार का एक विश्वास, आस्था का भाव, और हम एक सही दिशा में जा जा रहे हैं, हम एक धर्म युद्ध करने के लिए जा रहे हैं, इस प्रकार का आस्था का भाव उन्होंने अपने सभी साथियों में वो निर्माण करने का प्रयत्न किया। परिणाम क्या हुआ, जिसके बारे में वर्णन कई जगह पर आता है कि ऐसे एक सामान्य लोग तैयार हुए जिनके बारे में वर्णन करते हुए कहा गया कि जो कभी रुके नहीं, जो कभी थके नहीं, जो कभी किसी के सामने झुके नहीं और किसी भी कीमत पर बिके नहीं। यह बिना आस्था के संभव नहीं है। इसलिए अपने लक्ष्य के प्रति इस आस्था को निर्माण करते हुए उन्होंने इस सारे लक्ष्य की दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास किया हुआ हम सब देखते हैं। इतना ही नहीं है तो सामान्य किलों की रक्षा करने वाले द्वारपाल इतने अनुशासित रहे। एक प्रसंग में जब आता है कि स्वयं छत्रपति शिवाजी महाराज ही अपने किलों की सुरक्षा की स्थिति क्या है देखने के लिए जाते हैं, तो द्वारपाल शिवाजी महाराज को भी रोक देता है। वो कहता है कि नहीं, हम आपको प्रवेश नहीं दे सकेंगे। कहा मैं शिवाजी हूँ। बोले आप कोई भी होंगे, परंतु हमें आदेश है कि सूर्योदय के पूर्व किसी को भी किले के अंदर प्रवेश न दिया जाए और इसलिए मैं आपको प्रातः काल तक प्रवेश नहीं दे सकता।
इस प्रकार की आस्था, इस प्रकार का अनुशासन छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रयत्नों से अपने अनुयायियों में संक्रमित हुआ है। आस्था नारों से, भाषणों से नहीं होती तो आदर्श व्यवहार करने वाले जब सामने दिखाई देते हैं तो आस्था का भाव जागृत होता है। और हम देखते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज इस प्रकार की आस्था, विश्वास अपने अनुयायियों में जगाने में सफल सिद्ध हुए हैं।